हालो गाईज, वेलकम बैक टो माई योटिप चानल, आइल्स विद आम के, I hope गाईज बहुत अच्छे होंगे आप लोग, so गाईज, आज मैं आप लोगों के साथ जोनल स्टुडेंट और एकडेमिक स्टुडेंट का जो आज एक्जाम हुए, जो अंटी अगस्त को, उसका र फंडिंग, थर्द था मेडिकल साइंस और हेल्थ, so ये फर्स्ट और जो थर्ड पैसेज़ेज़ेंट जो मैंने आउनलेन क्लासेज में करवाए थे, वो सेम ही आज के एक्जाम में रिपीट होए हैं, so इसी वजह से एक्जाम लेवल मेटियल को ही आल्वेस प्रैफर किया क करो, जीटी की बात करते हैं, जर्नल की जो रेडिंग थी, वो एजी टो मॉडरिट थी, उसका पैसेज था, ड्रीम वीवर्स था एक और वर्क प्ली सेफटी था, कलब संड रेस्टोरेंट था, जोन्स गार्डनिंग था, okay, so इन में जो ये ड्रीम वीवर्स और वर्क प्ली सेफटी है, ये रपीट हुए हैं, जो मैंने करवाए हुए थे, क्लासिस में, वो सेम ही फाइनल में आए हैं, बात करते हैं, लिस्निंग की, लिस्निंग इजी तो मॉडरेट है, मतलब ठीक रही है, कौन कौन सी टाइप आई थी, मैप, फिलिंग दी ब्लांक्स, एमसी पर था, लिस्निंग का नेम बता रही हो, सेक्शन वन, टैंपररी जॉब था, जो सेक्शन क्लू था, वो फेरी बोट टर्मिनल था, और मैप भी फेरी बोट टर्मिनल के रिगार्डिंग ही आया था, जैके स्कोरिंग थी, आप लोग इसमें अच्छा स्कोर है कर सकते थी, अकेडेमिक और जीटी, दोनों को ये ही आये थी, अकेडेमिक का जो टास्क वन था, उनको टेबल आया था, पोर्शन था टेबल का, देबल शो दे नमबर अफ इंप्लोईज और फेक्टरी इसमें बता देना, अकेडेमिक स्टुडेंट का टास्क टू था, human activities have negative effect on plants and animal species, some people think it is too late to do anything about this problem, others believe that effective measure can be taken to improve this situation, discuss both view and give your opinion, इसका sample answer भी आप लोगों को जल्दी ही चैनल के पर है, वो मिल जाएगा, अब हम देखते हैं, जीटी की राइटिंग, जीटी का जो टास्क बन था, वो था, you and your colleagues want to learn more about foreign language training को, write a letter to your manager, तो ये था टास्क बन आया, जीटी को, और टास्क टू था, some people believe that the best way to reduce traffic problem is to build more roads, give your opinion, तो ये टास्क टू था जो की जर्नल स्टुडेंट्स को final exam में आया था, तो overall exam था, वो easy to moderate की बीच में रहा है, मतलब अच्छा score आप कर सकते हो, अगर आपने अच्छी preparation की थी, अगर आपने exam level material यूज किया था, तो definitely आपके बहुत अच्छे score है, वो आ सकते थी, thank you.